हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है shubhamrao और आप सभी का स्वागत है हमारे नए YouTube channel study with Nitians में। मैं खुद एक एनआईटीएन हूँ और मैं एनआईटी रायपुर से बीटेक हूँ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। तो जैसा कि आपको पता होगा कि हमारी ACF एग्जामिनेशन की पर्यावरण सब्जेक्ट की लगातार वीडियो सीरीज चल रही है। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे तो आप ऊपर जाइए आई बटन पे, आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप लिंक पर टैप करके पहले उन वीडियोस को देखिए, उसके बाद इस लेक्चर में आएंगे तो आपको चीज़ें ज़्यादा क्लियर होंगी। इसके अलावा मैंने सी जी व्यापम के कंप्यूटर सब्जेक्ट का 21 वीडियो का कंप्लीट पैकेज बनाया। अगर आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा तो आप ऊपर जाइए आई बटन पर, आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारे यूट्यूब चैनल का प्लेलिस्ट कंपलसरी चेकआउट करिए, उसमें मैंने अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग प्लेलिस्ट बना दी है, आप जिनको आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जल प्रदूषण। ठीक है, और जल प्रदूषण थोड़ा छोटा टॉपिक है तो उसको एक लेक्चर में ख़त्म करने की मैं कोशिश करूँगा, देखते हैं कितना ख़त्म हो पाता है। ठीक है, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप करे आखिरी तक ज़रूर देखें, उससे मेरा ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगा और यूट्यूब रिकमेंड करेगा मेरी वीडियोस को दूसरे यूज़र को। तो प्लीज़ इतना सपोर्ट कर दो, बहुत होगा। मुझे पता है कि आप लोग वीडियो पूरा नहीं देखते, लेकिन अगर आ गए इस चैनल पे तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देख लो। इसके अलावा वीडियो में कंपलसरी लाइक करो, कमेंट में थम्स अप डाल दो, और अगर इस चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर कर लो, उससे आपको मेरी फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिकली प्राप्त हो जाएगी, जिस प्रकार दूसरे यूजर्स को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार के डाउट की स्थिति में आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हैं, उसमें मेरा Facebook, व्हाट्सएप, ट्विटर और इंस्टाग्राम है। आप लिंक में टैप करके मुझे मैसेज कर सकते हैं वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार के डाउट में। इसके अलावा हमारे व्हाट्सएप सपोर्ट ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसमें लड़के एवं लड़कियों के लिए अलग-अलग ग्रुप है। आप लिंक पर टैप करके मुझे मैसेज करें अपने नाम और लोकेशन के साथ, मैं आपको व्हाट्सएप के ग्रुप में ऐड कर लूँगा। ऑलरेडी 200 मेंबर के ऊपर है, तो प्लीज़ आप ग्रुप से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए और लोगों को भी जुड़ाइए। कम्युनिटी जितनी ज़्यादा बड़ी बनेगी, हम लोग एक दूसरे की हेल्प कर पाएंगे। ठीक है, तो ये रहा प्रमोशन। अब चालू करते हैं हमारा लेक्चर। ठीक, सबसे पहले हम लोग WATER POLLUTION या फिर जल प्रदूषण के बारे में उसकी डेफिनेशन देखते हैं। तो जैसे कि हमने पहले चैप्टर से ही, पहला चैप्टर मतलब प्रदूषण का पहला चैप्टर, उसमें आ, मैंने प्रदूषण की एक डेफिनेशन बताई थी। बस उसमें वायु और जल को रिप्लेस कर देना है, बाकी सारी डेफिनेशन सेम रखना है। अब जैसे जल प्रदूषण की डेफिनेशन आपको लिखनी, लिखनी है तो लिखना जल की प्रॉपर्टी में, ठीक है, प्रॉपर्टी मतलब उसमें जो भी गुण वगैरह होते हैं, किसी भी प्रकार का फिजिकल चेंज मतलब भौतिक परिवर्तन, केमिकल चेंज मतलब रासायनिक परिवर्तन, बायोलॉजिकल चेंज या फिर जैविक परिवर्तन, जिससे वो प्राणियों एवं जंतुओं के लिए हानिकारक हो जाता है। हानिकारक मतलब उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। ऐसा ऐसा चेंज क्या कहलाता है? जल प्रदूषण कहलाता है। ठीक है, तो ये सिंपल सादी सी डेफिनेशन है और आप इसको अगर लिखते हैं तो मेरे ख्याल से आपको अच्छे खासे नंबर मिलेंगे अगर तीस वर्ड में आया तो लिखने के लिए। ठीक, तो ये तो रहा मेंस की बात। अब उसी भी क्रम में देखते हैं जल प्रदूषक क्या होता है। सिंपल लैंग्वेज में यार जल प्रदूषण को फैलाने वाले को जल प्रदूषक बोलते हैं। ठीक है, तो ये सिंपल सी परिभाषा है, इसमें ज़्यादा कोई दिमाग नहीं लगाने का है। ठीक है, अब प्रदूषकों का विभाजन किया गया अलग अलग कैटेगरी में। प्रदूषक किस प्रकार के हैं उस क्रम में हमने इनका विभाजन किया है। और ये थ्योरी का टॉपिक है जिसको हम लोग जल्दी जल्दी निपटाएंगे। और इसमें मैं आपको आ, केवल यहाँ पर मैंने नाम लिख दिया है, मैं आपको नरेट करके बता रहा हूँ क्योंकि मेरा लिखने का मन नहीं है ये सब चीज़। ठीक है, जल प्रदूषण में आपको आ, इसके बारे में क्लासिफिकेशन थोड़ा सा जानना है। जो मेन आपका टॉपिक है वो है आपका BOD, COD, dissolve oxygen और पीएच वैल्यू। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं मेंस में अगर आपको पूछ दिया जाए कि जल प्रदूषकों के का विभाजन कीजिए, या फिर इस टाइप का क्वेश्चन आ, आ गया आपको, या फिर आपके मान लीजिए ACF के एग्जामिनेशन में भी आपको एक सब्सटेंस दे दिया, बोला कि ये किस प्रकार का जल प्रदूषक है, तो आपको थोड़ा सा क्लासिफिकेशन का आइडिया होना चाहिए जो कि मैं आपको बता रहा। पहला है आपका स्रोत के आधार पर, ठीक है, इसमें है आपका औद्योगिक प्रदूषक। ठीक है, मैं नरेट कर रहा, आप सुनिए। औद्योगिक प्रदूषक मतलब नाम से स्पष्ट है कि मतलब उद्योग से निकलने वाला जो जल प्रदूषक है वो कहलाएगा औद्योगिक प्रदूषक। ठीक है, इसमें बेसिकली आपके chloride, sulphide, carbonate, ammoniacal nitrates, nitrites, ठीक है, इसके अलावा जो उद्योग से आपका पारा, सीसा, जस्ता, तांबा, कार्बनिक रासायनिक यौगिक और रेडियो एक्टिव एलिमेंट निकलते हैं, वो सारे के सारे औद्योगिक प्रदूषक की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, जितने भी आपके थर्मल पावर प्लांट हो गया, आपके और भी दूसरे प्रकार के एल्युमिनियम प्लांट हो गया, सबसे आपका कोई ना कोई प्रकार का वेस्ट निकलता है जो फाइनली जाके जल में मिलता है। ठीक है, तो ये सारे वेस्ट कहलाएंगे आपके औद्योगिक प्रदूषक। नेक्स्ट है आपका कृषि जात प्रदूषक। नाम तो स्पष्ट स्पष्ट है, कृषि से उत्पन्न प्रदूषक आपके कृषि जात प्रदूषक कहलाते हैं। ठीक है, तो इसमें बेसिकली आपको पता है हमारा जो फर्टिलाइजर होता है, कीटनाशक होता है, ठीक है, जीवाणुनाशक होता है, और इसके अलावा पेड़ों और पौधों के अपशिष्ट पदार्थ जो भी होते हैं वो फाइनली कहलाते हैं आपके कृषि जात प्रदूषक, मतलब कृषि से उत्पन्न होने वाले प्रदूषक। थर्ड है आपका नगरीय प्रदूषक। नगरीय प्रदूषक मतलब नगर से उत्पन्न होने वाले प्रदूषक नगरीय प्रदूषक कहलाते हैं। और बेसिकली जो नगर से उत्पन्न प्रदूषक मतलब आदमियों के द्वारा फैलाया गया सीवेज उवेज का पानी, मल मूत्र इत्यादि जो भी आपका अनट्रीटेड वाटर वेस्ट रहता है, ठीक है। और उसके अलावा वही सब लिखा हुआ है, जीव जंतुओं के अपशिष्ट पदार्थ वगैरह, ठीक। ये सारे के सारे जो है प्रदूषक नगरीय प्रदूषक है। चौथा कैटेगरी है प्राकृतिक प्रदूषक। प्राकृतिक प्रदूषक मतलब क्या है? ज्वालामुखी के फूटने से लावा वावा निकलता है वो, इसके अलावा राख, धूल के अपक्षय, अपरदन से उत्पन्न, भूस्खलन से उत्पन्न मलबा वलबा इत्यादि, ठीक है। ये सारे के सारे जो अल्टीमेटली ये कहाँ जाके मिलते हैं, फाइनली कहाँ मिलेंगे? जल में ही तो मिलते हैं ना। तो उस तरीके के प्रदूषक आपके प्राकृतिक प्रदूषक कहलाते हैं। तो ये तो था स्रोत के आधार पे कि उनका उत्पत्ति किस प्रकार होता है वो। नेक्स्ट है आपका भौतिक तथा रासायनिक गुण के आधार पर, ठीक है। अब प्रदूषक की क्या फिजिकल प्रॉपर्टी है और दूसरा केमिकल प्रॉपर्टी है, दोनों को अलग अलग क्लासीफाई किया गया। तो सबसे पहले आप लोग देखते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी के आधार पर प्रदूषक, ठीक है। इसमें बेसिकली वही सब्सटेंस आएंगे जो कि आपके जिनकी कोई ना कोई फिजिकल प्रॉपर्टी होगी। काइंड ऑफ एग्जांपल आपके, हाँ, ज्वालामुखी की धूल, राख, तेल, ठीक है, ग्रीस, घुलित निलंबित ठोस पदार्थ, ठीक है। ये घुलित निलंबित ठोस पदार्थ क्या होता है, मतलब सस्पेंडेड पार्टिकल जो भी आपके जल में उपस्थित रहते हैं, ठीक है। निलंबित मतलब सस्पेंडेड पार्टिकल, ठीक। रासायनिक प्रदूषक वो होते हैं जो कि आपके जिनकी ना कोई ना कोई प्रकार की केमिकल प्रॉपर्टी होती है। Kind of example chloride, sulphide, nitrites, ठीक है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं, कीटनाशी वगैरह की सबकी जो है आपकी क्या कहना चाहिए, ऐसे प्रदूषक जो बेसिकली आपके कृत्रिम रसायन जो कि मानव बनाता है, जिसकी कोई ना कोई प्रकार की केमिकल प्रॉपर्टी होती है, वो सभी प्रकार के प्रदूषक आपके रासायनिक प्रदूषक में काउंट होंगे, ठीक है। तो ये था आपका फिजिकल प्रॉपर्टी के आधार पर और ये था आपके रासायनिक प्रॉपर्टी के आधार पर प्रदूषक। नेक्स्ट है आपके डिग्रेडेबिलिटी के आधार पर, या फिर इसको हिंदी में बोलते हैं विगलनता के आधार पर, ठीक है। तो विगलनता मतलब सिंपल है कि वो हमारे वातावरण में आने के बाद ख़त्म हो रहा है या नहीं ख़त्म हो रहा है। अगर वो ख़त्म हो रहा है तो ऐसे आ, ऐसे जल प्रदूषक को बोलेंगे बायोडिग्रेडेबल, ठीक है, बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक। और सेकंड है आपका नॉन बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक, मतलब जो ख़त्म नहीं हो रहा है, ठीक है। काइंड ऑफ एग्जांपल आपको सिंपल सा मैं देता हूँ, जैसे कई कई सारे ऐसे प्रदूषक होते हैं जो कि आपके सूक्ष्म जीवों के द्वारा जल में खुद ब खुद विघटित हो जाते हैं, ठीक है। आ, और कुछ ऐसे प्रदूषक होते हैं जो कि आपके जल में आने के बाद ये विघटित नहीं हो पाते। जैसे कि बहुत सारे प्रकार के केमिकल वेमिकल जो रहते हैं वो जल में मिलने के बाद वो फाइनली जल से अलग नहीं हो पाते, ठीक है, और जल की प्रॉपर्टी को बिगाड़ देते हैं, उसका पीएच मान बदल देते हैं, उसके डिजॉल्व ऑक्सीजन की वैल्यू को चेंज कर देते हैं, ठीक है, बीओडी की वैल्यू को चेंज कर देते हैं। तो ऐसे प्रदूषक कहलाते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक। जबकि पेड़ पौधों के अपशिष्ट पदार्थ मतलब टहनी वहनी ये दुनियादारी से आपका, और इसके अलावा जितने भी प्रकार के सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं वो अल्टीमेटली जाके डिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। एक जो मेन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है जल की, जल में खुद को शुद्ध करने की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। लेकिन क्या होता है, वो जो ऐसा जल प्रदूषक जो कि प्राकृतिक कारणों से बेसिकली आया है, तो उनको तो जल खुद शुद्ध कर लेता है, लेकिन जो मानव जनित जो वेस्ट वगैरह हैं उनको जल शुद्ध नहीं कर पाता खुद से, ठीक है, और जो कि हमारे लिए डेंजरस होता है, ठीक है। तो बेसिकली बहुत प्रकार के जो जल प्रदूषक होते हैं वो बायोडिग्रेडेबल ही होते हैं, लेकिन जो हमारा खुद का जो जल प्रदूषक होता है, मतलब क्या कहना चाहिए, हमने जो पैदा किया है वो सारे के सारे नॉन बायोडिग्रेडेबल होने के कारण जल की प्रॉपर्टी को परमानेंटली चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा ये वाला टाइप का थोड़ा हानिकारक है। इसके बाद देखते हैं जल की प्रकृति। जल की प्रकृति सबको पता है यार, जल, जल टेस्ट में कैसा लगता है, मीठा लगता है कि खट्टा लगता है, ठीक है। तो ये तो सबको पता है कि जल का कोई टेस्ट नहीं होता, लेकिन फिर भी बोलते हैं यहाँ का पानी मीठा, यहाँ का पानी खारा है, ठीक। तो वो बेसिकली जल का कोई टेस्ट वैसे तो होता नहीं है, लेकिन क्या होता है कि उसको आसपास की चीज़ें प्रभावित कर देती है। काइंड ऑफ एग्जाम्पल, वर्षा का जल गिर रहा है तो ऊपर में तो सी ओ टू फैला हुआ है, ठीक है, सल्फर, सल्फर डाइऑक्साइड है तो वो जल से मिलके सल्फ्यूरिक एसिड बना देता है, सल्फ्यूरिक एसिड के फॉर्म में तो गिरेगा <laughs> रेनफॉल होगा तो, ठीक। तो उससे जल की प्रकृति अम्लीय हो जाती है। तो जल का वैसे कोई टेस्ट ना ही तो उसका पीएच वैल्यू, पीएच वैल्यू मतलब सेवन होता है, मतलब उसको वो न्यूट्रल होता है, लेकिन इनमें ये सारे प्रदूषक मिलने के कारण उसकी पीएच प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है, ठीक है। अब ये तो हो गया। सबसे बोलते हैं सबसे प्योरेस्ट जल जो होता है वो होता है वर्षा का जल, लेकिन अब वर्षा का जल प्योरेस्ट नहीं होता, उसमें भी जैसे मैंने बताया कि उसमें ऊपर से सी ओ टू और एस ओ टू ये सब मिल जाते हैं। तो कुल मिला के जो जल है लेबोरेटरी में ही उसको एकदम प्योरीफाई किया जा सकता है। अदरवाइज जल में जो जैसे कि मैंने बताया कि घोलने की प्रॉपर्टी होती है, तो वो किसी भी प्रकार के अपशिष्ट से घुल जाता है और वो उनको कैरी करते हुए चलता है, जिसके कारण जल का कोई डेफिनेट पीएच नहीं होता, ठीक है। अलग-अलग स्थान पे पाए जाने वाला जल का पीएच अलग-अलग होगा, ठीक।
नेक्स्ट है, अब इसकी गुणवत्ता का निर्धारण किया कैसे किया जाए। अब हमने तो जल प्रदूषक के बारे में पढ़ लिया, उसके पीएच मान के बारे में पढ़ लिया, लेकिन मेन उसकी गुणवत्ता का निर्धारण कैसे किया जाए। बेसिकली जो जल की गुणवत्ता का निर्धारण किया जाता है कुछ चार प्रॉपर्टी से किया जाता है जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और इससे परीक्षा में आपके क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत संभावना है अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आया तो। सबसे पहले आपका बीओडी, ठीक है, सेकंड है आपका सीओडी, फिर इसके बाद है डीओ, और इसके बाद है आपका पीएच वैल्यू, ठीक है। पहला है आपका बीओडी, इसको बोलते हैं जैविक ऑक्सीजन मांग, ठीक है, या फिर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। सेकंड है आपका COD, chemical oxygen oxygen demand, या फिर इसको बोलते हैं क्या, हाँ ठीक है, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, और इसको बोलते हैं सीओडी। थर्ड है आपका डीओ, डीओ का मतलब है घुलित ऑक्सीजन या फिर डिजॉल्व ऑक्सीजन बोलते हैं इसको। और चौथा है पीएच वैल्यू, ठीक है। पीएच मान के बारे में तो मैंने बता दिया, हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको, इसका एक एक शब्द आप अपने दिमाग में घुसा के रखना, ठीक है, वो देखते हैं हम लोग थोड़ी देर में। तो चलिए जल प्रदूषण से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करते हैं जिसका नाम है आपका बीओडी, सीओडी और डिजॉल्व ऑक्सीजन, ठीक है। तो इन टॉपिक को आपको समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर कि अगर जल प्रदूषण से रिलेटेड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन अगर आपके में आए तो बेसिकली वो इसी टॉपिक से होंगे, बाकी सब तो आपके फैक्चुअल क्वेश्चन ही होंगे, ठीक है। तो आपको इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी एक और चीज़, जिन सज्जनों को पीडीएफ चाहिए था मेरे लेक्चर्स का, ठीक है, तो उनके लिए एक खुशखबरी है कि मुझे एक बंदा मिल गया जो कि मेरे लेक्चर का पीडीएफ तैयार करने के लिए रेडी हो गया। लेकिन ये पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल नहीं मिलने वाली, आपको उसके लिए पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो भी सज्जन इच्छुक हैं जिनको मेरे वीडियो लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो वो कृपया नीचे कमेंट करिए, और एक सर्टेन नंबर ऑफ स्टूडेंट अगर आ गए मेरे पास जिनको पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। लेकिन हाँ, उसके लिए आपको पैसे मुझे पेमेंट पहले से करने पड़ेंगे, उसके बाद ही मैं आपको पेमेंट पीडीएफ प्रोवाइड कर पाऊँगा। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ तो प्लीज़ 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 इसको किसी भी प्रकार के Facebook, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में शेयर ना करें, ठीक है। और मैं ये बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा करते हुए देखा हूँ और मैं आपसे यही बोल रहा हूँ, देखिए competition exam is not a charity. आप अपना ज्ञान जितने सीमित लोगों तक रखेंगे ना, वही आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। मुझे, मुझ जैसे लोगों को यूट्यूब चैनल रन करना है, ठीक है, और इससे एक प्रकार की कम्युनिटी डेवलप करना है, तो मैं आपको अपना ज्ञान दे रहा हूँ।
ठीक है। इससे आपका तो फ़ायदा हो रहा है, लेकिन मेरा पर्सनल फ़ायदा भी है, ये सोचना, ठीक है। तो मेरे जैसे लोगों के अगर ज्ञान दे, देने से अगर कम्युनिटी लार्ज होती है मेरी, तो मुझे फ़ायदा होगा, लेकिन आपको क्या फ़ायदा होगा कि अगर आप मेरे पीडीएफ किसी और को दोगे तो आपसे ज़्यादा पढ़ के वो बंदा आपसे ज़्यादा नंबर लेके आ जाएगा, ठीक है, और उससे अल्टीमेटली आपका रिजल्ट प्रभावित होगा। तो अगर मैं ऐसा करता हूँ कि मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो प्लीज़ उसे किसी ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, ये सारी जगह मत शेयर करिएगा। मैं बार-बार आपसे यही बोल रहा हूँ। हालांकि आप ऐसा करोगे क्योंकि बहुत सारे लोग करते हैं, खुद को मतलब क्या करना चाहिए, परोपकारी बनाने की कोशिश, लेकिन ऐसा बिल्कुल मत करना। कंपटीशन एग्जामिनेशन का यही रूल है कि आप अपने लिमिटेड फ्रेंड सर्कल में रहो। ज़्यादा अगर ब्रॉड बनने की कोशिश करोगे ना तो आप अपना नुकसान कर बैठोगे, ये बात मेरी याद रखना हमेशा। नेक्स्ट चलते हैं, बाकी आपकी मर्जी। तो प्लीज़ जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए वो प्लीज़ कमेंट करिए नीचे, बाकी सारे लोग इधर देखिए। तो जो पहला हम लोग टॉपिक पढ़ते हैं बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, जिसको शॉर्ट में बीओडी बोलते हैं। नाम तो स्पष्ट है, डिमांड, ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। अब हम लोग किसी चीज़ की डिमांड क्यों करते हैं, मांग क्यों करते हैं? मांग तभी कर की जाती है जब वो चीज़ आपके पास कम हो, ठीक है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, ऑक्सीजन की मांग कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैं अपने डैड से, जब मान लीजिए मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं अपने डैड से पैसे क्यों मांगूंगा? क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है ना, मतलब मेरे पास पैसे की कमी है, इसीलिए तो मैं पैसे की मांग कर रहा हूँ। एग्जैक्टली, तो वही चीज़ यहाँ पे हो रहा है। पानी में जब ऑक्सीजन की वैल्यू कम होगी तभी मैं ऑक्सीजन की मांग करूँगा, उसी को बोला जाता है बीओडी। अब इससे सरल लैंग्वेज में मैं आपको नहीं समझा सकता। मतलब मांग तभी की जाती है जब आपके आपूर्ति कम हो या फिर, ठीक है। तो हम लोग किसकी मांग कर रहे हैं, किसकी मांग कर रहे हैं? हम लोग ऑक्सीजन की मांग कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन पानी में नहीं है, ठीक। अब इसी के लिए देखो, इतना समझ में आ गया, अब इसके आगे समझना। तो बीओडी का मतलब ये होता है कि ऑक्सीजन की वो वैल्यू, ऑक्सीजन की वो वैल्यू जो कि एक लीटर में उपलब्ध होती है, मतलब ऑक्सीजन की मात्रा जो एक लीटर में उपलब्ध है, जिससे कोई भी सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म जीव पाँच दिनों के लिए, पाँच दिनों के लिए अपना मेटाबॉलिज्म मेंटेन करने के लिए यूज़ किया जाता है। अब ये मेटाबॉलिज्म क्या होता है, मतलब पाँच दिनों के लिए, मतलब एक लीटर पानी में से अपना काम वो पाँच दिनों तक चला लेता है, ठीक है। मेटाबॉलिज्म का मतलब आप समझो अभी थोड़ी देर में।
मेटाबॉलिज्म का मतलब ये होता है कि इस, इसको मेटाबॉलिज्म मतलब यहाँ पे उपापचय लिखा हुआ है, ठीक है, हिंदी में उपापचय बोलते हैं उसको। उपापचय का मतलब क्या होता है? उपापचय शरीर में होने वाला वह प्रोसेस है जिसके थ्रू शरीर भोजन को ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली एक प्रकार की एनर्जी है, ठीक है। मतलब एक लीटर में उतना तो ऑक्सीजन होना चाहिए जिससे वो सूक्ष्मजीव पाँच दिनों के लिए अपना काम चला सके। सिंपल सादी से परिभाषा बीओडी की। तब एक बात बताओ, अगर बीओडी की वैल्यू ज़्यादा होगी तो पानी प्रदूषित होगा कि साफ होगा? बोलो बोलो। देखो सिंपल सी चीज़ है यार, मैंने अभी बोला ना मांग की बीओडी की वैल्यू अगर ज़्यादा होगी तो मतलब हमारे पास आपूर्ति कम है, इसका मतलब पानी में ऑक्सीजन कम है, तो ऑक्सीजन कम है इसका मतलब सिंपल सी बात है यार, पानी प्रदूषित है, ठीक है। पानी के प्रदूषण को ऑक्सीजन के टर्म्स में नापा जा रहा है, ठीक। तो बीओडी जितना ज़्यादा होगा इसका मतलब क्या है कि सिंपल सा पानी में ऑक्सीजन की कमी है। तो जो, जो एक लीटर में जो पहले पाँच दिनों के लिए अपना काम चला पा रहा था, अब उसको वो तीन दिन में चला पा रहा है, ठीक है। मतलब अब जो एक लीटर में ऑक्सीजन है उससे उसका काम तीन दिन में चल पा रहा है, ठीक है। दो दिन के लिए और उसको एक्स्ट्रा रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो मतलब बीओडी की वैल्यू बढ़ रही है, इसका मतलब पानी में ऑक्सीजन कम है। तो अल्टीमेटली इसका मतलब क्या है कि पानी उतना ही ज़्यादा प्रदूषित है। सिंपल से समझ में आया? अब उसके आगे वाली कंडीशन में चलते हैं। एक और, एक फिगर देख लो, नदियों में कम से कम बीओडी की वैल्यू 10 मिलीग्राम प्रति लीटर है, होनी चाहिए, लगभग इतनी होती है। अगर इससे ज़्यादा है तो इसका मतलब नदी का जल प्रदूषित है, सिंपल सी बात। इससे कम है तो चलेगा, अच्छी बात है यार, ऑक्सीजन है तो और अच्छी बात है, ठीक है। केमिकल ऑक्सीजन डिमांड सीओडी, देखो अब जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि पानी में खुद को शुद्ध करने की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो पानी अपने आप को शुद्ध कैसे करता है ये थोड़ा समझना आपको ज़रूरी है। देखो पानी में जितने भी प्रकार के कार्बनिक अकार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ जो भी आते हैं, मतलब बायोडिग्रेडेबल, उसमें बायोडिग्रेडेबल भी होगा, नॉन बायोडिग्रेडेबल भी होगा, ठीक है। इन दोनों प्रकार के पदार्थों का पानी खुद के अंदर ऑक्सीकरण करता है, ठीक है। और इस प्रोसेस से क्या होता है, वो अपने आप को साफ करता है, ठीक है। तो केमिकल ऑक्सीजन डिमांड वो ऑक्सीजन की वैल्यू है, ठीक है, ऑक्सीजन की वो वैल्यू है जो कि उसके ऑक्सीकरण के लिए आवश्यक है। किसके? जो भी पानी में अकार्बनिक और कार्बनिक पदार्थ मिले होंगे। मतलब सीओडी की वैल्यू भी हमको कम रखनी है, सीओडी की वैल्यू भी कम होनी चाहिए, तभी आ, कम पानी में वो ज़्यादा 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 प्रदूषकों को ऑक्सीकृत कर सके। ठीक है, मतलब अगर सीओडी की वैल्यू कम होगी इसका मतलब वो कम ऑक्सीजन में भी अपना काम चला सकता है। लेकिन अगर सीओडी की वैल्यू बढ़ने लगे इसका मतलब क्या है कि सीओडी मतलब पानी को और ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है ताकि वो ये कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का ऑक्सीकरण कर सके, ता, ताकि अपने आप को वो फाइनली शुद्ध कर सके। ठीक है, सीओडी की वैल्यू एक एक्सट्रीम लिमिट तक 20 मिलीग्राम प्रति लीटर तक जा सकती है, इससे ज़्यादा जाने पर पानी प्रदूषित माना जाता है। ठीक है, लेकिन ये याद रखना कि सीओडी की वैल्यू हमेशा BOD से ज़्यादा होती है। ठीक है, और ये क्या बोलते हैं, ये फैक्ट आपके एग्जाम पे पूछा जा सकता है। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग डिसॉल्व ऑक्सीजन की तरफ। इसको बोलते हैं घुलित ऑक्सीजन। डिसॉल्व ऑक्सीजन का मतलब सिंपल यही है यार, पानी में घुले हुए ऑक्सीजन की वैल्यू को ही डिसॉल्व ऑक्सीजन बोलते हैं। ठीक है, ये डिसॉल्व ऑक्सीजन के कारण ही जलीय जीव अपने जीवन को बनाए रखते हैं पानी के अंदर भी। ठीक है, उनमें विशेष प्रकार के श्वसनांग होते हैं, पता होगा आपको, मछली के पास गिल्स होता है, ताकि और वो उन्हीं की सहायता से पानी में उपस्थित ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर पाते हैं। ठीक है, लेकिन क्या होता है, पानी में उपस्थित विभिन्न प्रकार के प्रदूषक, काइंड ऑफ एग्जांपल आपके फास्फोरस, ये एक ऐसा प्रदूषक प्रदूषक होता है जो कि पादपों की वृद्धि के लिए, मतलब पादपों के लिए ये पोषक का कार्य करता है। ठीक है, इसको पादक सु, पादप सुपोषण भी बोलते हैं। ठीक है, ये पादपों की वृद्धि के लिए जरूरी होता है, जरूरी मतलब नहीं, उनके लिए सहायता करता है। ठीक है, तो ये तो पादपों की वृद्धि होगी तो वो अच्छा है कि बुरा है, ये बताओ? वो बुरा है। रीज़न उसका क्या है कि पानी में उपस्थित आपके जो ऊपर के पादप रहते हैं, लाइक जलकुंभी वगैरह, अगर उनकी संख्या बढ़ने लगे और उनको पोषण मिलने लगे और उनकी संख्या और ज़्यादा फैलने लगे, तो वो जल, जो मछली को जितना ऑक्सीजन चाहिए रहेगा वो उतना नहीं मिल पाएगा, क्योंकि उतना तो आपके पादप लोग अपने आप चूस लेंगे। ठीक है, तो मछली के पास क्या बचेगा, तो मछली को और ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ेगी। तो बेसिकली क्या होगा, पानी का डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होने लगेगा और आपके BOD की वैल्यू मतलब ऑक्सीजन की मांग बढ़ने लगेगी। ठीक है, ऑक्सीजन की अगर मांग बढ़ने लगेगी तो जो पानी में उपस्थित जीव हैं उनके द्वारा अनऑक्सी श्वसन किया जाने लगेगा, मतलब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन। और ऐसे श्वसन से क्या होता है, बेसिकली मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन के सल्फाइड जनरेट होते हैं, ठीक है, और उनसे अल्टीमेटली पानी से दुर्गंध आने लगती है, ठीक है। ये पानी से दुर्गंध आने का मेन रीज़न यही होता है, ठीक है। उससे मछलियाँ मर जाएंगी पानी की और पानी वैसे ही प्रदूषित हो जाएगा। तो जलकुंभी वगैरह पानी के लिए इसीलिए हानिकारक है क्योंकि वो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड को बढ़ा देते हैं और डिजॉल्व ऑक्सीजन की वैल्यू को कम कर देते हैं। तो ये फास्फोरस पौधे के लिए तो ठीक है बाहर में, लेकिन वो पानी के अंदर हानिकारक है क्योंकि वो एक तरीके से मछलियों को मार डालता है, ठीक है। पेयजल में जो डिजॉल्व ऑक्सीजन की वैल्यू होती है वो लगभग पाँच मिलीग्राम प्रति लीटर होती है। स्नान के जल में चार मिलीग्राम प्रति लीटर होती है। मतलब पानी तो इंसान तो किसी भी पानी से नहा सकता है, <laughs> लेकिन उसके लिए जो अच्छा पानी है वो लगभग लगभग इतना तो होना ही चाहिए, उसमें चार मिलीग्राम आपके पर लीटर में ऑक्सीजन तो होना ही चाहिए, ठीक है। बेसिकली आपका आठ मिलीग्राम प्रति लीटर से नीचे का जल जो है वो प्रदूषित माना जाता है, ठीक है। और चार मिलीग्राम प्रति लीटर से अगर नीचे का जल है तो उसको अत्यधिक प्रदूषित माना जाता है, ठीक है। ये था फैक्चुअल टाइप के कुछ क्वेश्चन। आप इसको और इसको और इस पे क्लियर कट अपना कमांड रखिए क्योंकि क्वेश्चन आपको यहीं से घुमा के देगा। मैंने आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की कि मांग जितना ज़्यादा होगी मतलब आपूर्ति कम है, इसका मतलब BOD की वैल्यू जितना ज़्यादा है इसका मतलब डिजॉल्व ऑक्सीजन की वैल्यू उतनी ही कम है। इतना अगर आपको समझ में आ गया तो आप ये तीनों टॉपिक कर लोगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। इसके आगे कुछ चीज़ें हम लोग थोड़ी देर में देखते हैं। तो दोस्तों मुझे कुछ ज़रूरी काम आ गया तो इस वजह से मुझे लेक्चर बंद करना पड़ रहा है, लेकिन तब तक के लिए आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर कल की क्लास में आपको एक से पंद्रह तारीख तक का करंट अफेयर मिल जाएगा, एक से पंद्रह जून तक का करंट अफेयर मिलेगा, ठीक है। अभी तो मैं पंद्रह दिन का डाल रहा, लेकिन अभी जैसे time होगा फिर उसके बाद आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर साप्ताहिक करंट अफेयर मिलेगा हर एक संडे को। तो हर संडे को मैं आपको उसके बाद से करंट अफेयर की क्लास दूंगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि मेरे जो करंट अफेयर रहेगा वो एविडेंस बेस्ड रहेगा। एविडेंस बेस्ड मतलब जो भी मैं करंट अफेयर आपको प्रोवाइड करूंगा उसकी पेपर कटिंग मेरे पास रहेगी, मैंने वो सोर्स कहाँ से लिया है वो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। क्योंकि आ, क्या होता है, जो भी कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले अपने बुक जब छापते हैं तो उसमें क्या है, वो बुक तो छाप देते हैं लेकिन वो कभी ये नहीं बताता कि ये डाटा मैंने कहाँ से लिया है। तो अगर आप कभी भी दबाव पत्ती में फंस जाते हो तो ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले आपकी मदद करने कभी नहीं आएंगे, ठीक है। और आप देख भी रहे हो कि CGPSC में किस प्रकार के क्वेश्चन ले रहे हैं, क्योंकि वो आंसर ले रहे हैं, वो सब कोचिंग इंस्टीट्यूट अपने सोर्स कभी नहीं बताते। लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मैं जो भी आपको करंट अफेयर प्रोवाइड करूँ उसका सोर्स एटलीस्ट आपको बता दूँ, या फिर मेरे पास सोर्स तो पहले से रहेगा, वो आप मेरे से ले सकते हैं, ठीक है।
ताकि आप मेरे को बाद में ब्लेम नहीं कर सको कि मैंने वो करंट अफेयर आपको कहाँ से बता दिया। ठीक है, ये पहला चीज़। एक और चीज़ कि मेरे करंट अफेयर में आपको अलग-अलग नहीं भागना पड़ेगा कि मैं पहले छत्तीसगढ़ का दूंगा, फिर राष्ट्रीय दूंगा, फिर अंतर्राष्ट्रीय दूंगा। करंट अफेयर का जो भी आपको लेक्चर मिलेगा उसमें छत्तीसगढ़, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय तीनों प्रकार के करंट अफेयर आपको एक ही लेक्चर में रहेंगे। उससे क्या है कि आपको अपनी तैयारी करने के लिए अलग-अलग जगह भागना नहीं पड़ेगा। आप करंट अफेयर का नोट्स बनाइए, बोलोगे तो मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूँगा, लेकिन पीडीएफ के लिए आपको चार्ज करना पड़ेगा दोस्त, मैं आपको फ्री में नहीं दे सकता। ठीक है, तो आप ये गांठ बांध के चलिए कि पहले तो मैं आपको पंद्रह दिन का करंट अफेयर दे रहा, उसके बाद मैं आपको साप्ताहिक करंट अफेयर देना चालू करूँगा, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और छत्तीसगढ़ तीनों का। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही। और वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार के डाउट की स्थिति में आप नीचे, आप मुझे Facebook, व्हाट्सएप, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे डिस्क्रिप्शन चेकआउट करके वहाँ पर लिंक देख सकते हैं और उस पर फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे व्हाट्सएप सपोर्ट ग्रुप में जुड़िए और कम्युनिटी को लार्ज बनाइए ताकि हम लोग एक दूसरे की हेल्प कर पाएँ। और वीडियो को कंपलसरी लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, और प्लीज़ वीडियो को शेयर उन लोगों को ज़रूर करिए जिनके पास पैसे नहीं है कोचिंग इंस्टीट्यूट को देने के लिए, या फिर वे मंडी निरीक्षक, ACF, CGPSC और सीजी व्यापम से जुड़े हुए बाकी सारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं। तो तब तक के लिए thank you so much for watching, have a good day.